हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। bank nifty के अंदर हमें ऑलमोस्ट इक्यावन दो सौ के आसपास ओपनिंग मिलने वाला है। जिस प्रकार का ये ओपनिंग है, मार्केट हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर निकले। जैसे ही ब्रेकआउट करेगा हम वहाँ पे क्या करेंगे, मार्केट के अंदर सेलिंग साइड का ट्रेड बनाएंगे। हालांकि मुझे चार्ट तो देखना पड़ेगा कि चार्ट कैसा बनता है, लेकिन अभी ये है कि ऐसा कुछ मार्केट कर सकता है। और अगर ओपन होते गिरना शुरू करेगा तो फिर हमें मार्केट के अंदर वेट करना होगा। वेट कहाँ तक करेंगे, इक्यावन जीरो अस्सी के आसपास देखें मार्केट क्या करने वाला है। या तो पहली रिकवरी में चला जाएगा या फिर नीचे आता है तो थोड़ा बहुत नीचे आए तब तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर इक्यावन जीरो अस्सी के नीचे चला गया फिर कहीं ना कहीं सेलिंग का ट्रेड मार्केट के अंदर बनाया जा सकता है। इसके ऊपर कहीं ना कहीं बाइंग का बनाया जा सकता है अगर सीधा नीचे चलना शुरू कर दे। पहले ऊपर निकल गया फिर एक सेलिंग का ट्रेड मार्केट के अंदर बनेगा। तो वैसे तो टफ नज़र आ रहा है, लेकिन ऐसा कुछ है नहीं यहाँ पे, बहुत ही सिंपल अपना प्लान है। और निफ्टी के अंदर भी कुछ ऐसा ही है, अगर ओपन होते गिरना शुरू करेगा, फ्लैट ओपनिंग है, सेलिंग कर लेंगे, और अगर ऊपर जाना शुरू करेगा तो फिर हमें वेट करना होगा कि मार्केट ब्रेकआउट कर पाता है या फिर नहीं करता। तो bank nifty के अंदर हमें फ्लैट ओपनिंग देखने को मिला, ओपन होते ही मार्केट नीचे आ गया और ऐसा ही कहीं ना कहीं हमें निफ्टी के अंदर नजर आ रहा है। तो ये जिस प्रकार का मोमेंटम कर रहा है, मुझे लगता है हमें कैंडल तो सेलिंग का नज़र आ रहा है, लेकिन यहीं कहीं से मार्केट सपोर्ट लेने वाला है। तो मैं कॉल साइड का पोजीशन यहाँ पे लेने वाला हूँ। हम क्वांटिटी बाय करेंगे नौ सौ, और ज़्यादा टाइम यहाँ पे नहीं लगाना है क्योंकि मार्केट जब ऊपर जाएगा ना तो टाइम लेगा भी नहीं, तुरंत मार्केट ऊपर चला जाएगा। कल तो क्या था, मार्केट में कुछ इस प्रकार के लेवल थे जहाँ पे मार्केट प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता था, लेकिन आज ऐसा नहीं करेगा। या तो सीधा ही मार्केट नीचे ही नीचे जाएगा या फिर तुरंत ऊपर चलना शुरू कर देगा। तो हम निफ्टी के अंदर भी अपना पोजीशन ले लेते हैं, बारह सौ क्वान्टिटी यहाँ पे बाय करेंगे और कुछ क्वांटिटी और रख लेते हैं क्योंकि bank nifty के अंदर तो अपना एक्सपायरी रहेगा, तो वहाँ से अच्छा है कि हम निफ्टी के अंदर कुछ क्वांटिटी इंक्रीज़ कर लें। तो बारह सौ क्वांटिटी मैं और बाय कर लेता हूँ। तो बात करते हैं कि यहाँ पे हमने कॉल साइड का मार्केट के अंदर ट्रेड क्यों बनाया है। ओवरऑल देखिए मार्केट में अपसाइड का मोमेंटम हुआ है, लेकिन यहाँ पे क्या है, इक्यावन जीरो अस्सी का लेवल है, जो कि मैंने आपके साथ एनालिसिस में भी डिस्कस किया था कि जब तक ये लेवल ब्रेकडाउन नहीं होता मार्केट क्या कर सकता है, ऊपर जा सकता है। फ्लैट ओपनिंग में अगर मार्केट पहले ब्रेकआउट कर देता फिर तो हम सेलिंग मार्केट के अंदर कर लेते, उसमें प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन क्योंकि फ्लैट ओपन हुआ और ओपन होते ही मार्केट नीचे चलना शुरू कर दिया, तो ये मार्केट नीचे नहीं जा पाएगा, क्योंकि मार्केट में देखिए ये मोमेंटम क्या है, ये मोमेंटम क्या है, तो यहाँ पे बायर को क्लीन कर चुका है मार्केट। तो ये नीचे आया, ये केवल ट्रैप है, ये कोई नीचे जाने वाला है नहीं मार्केट, क्योंकि हमें सामने से नजर आ रहा है ये जो कैंडल मार्केट ने बनाया, ये जो कैंडल बनाया है, यहाँ पर किसी ने भी बाई किया होगा उसको मार्केट ऑलरेडी निकाल चुका है। तो जिसको निकाल चुका है दोबारा से अगर मार्केट नीचे आ रहा है तो कहीं ना कहीं वो ट्रैप मार्केट के अंदर बनने वाला है। तो मार्केट क्या करेगा, एक्सपायरी का दिन है तो ये घूमने वाला है। और कल भी मार्केट ओपन होते गिरना शुरू कर दिया था, कल तो गैप अप था खैर, लेकिन अभी भी गैप डाउन में नजर आ रहा है कि ये जो बायर है ना इनको मार्केट निकाल चुका है, तो ये जोन क्रॉस नहीं करना चाहिए।
तो इक्यावन जीरो अस्सी का जो लेवल है वो अगर क्रॉस हो जाता है फिर तो हमारे लिए डिफिकल्टी बढ़ सकती है। अब देखिए एग्जैक्टली मार्केट ने क्या कर रखा है, इक्यावन जीरो अस्सी का सपोर्ट लिया है, एक पॉइंट भी ऊपर नहीं, एक पॉइंट भी नीचे नहीं। जस्ट इसी लेवल को देखते हुए मैंने क्या किया, कॉल साइड का पोर्शन बनाया। अगर ये फ्लैट ओपन में पहले ब्रेकआउट कर देता ना, फिर ऊपर एसएल होते नहीं, फिर हम क्या करते, मार्केट के अंदर सेलिंग करने का प्लान बना लेते और मार्केट यहाँ तक दोबारा से पहुँच जाता, फिर दोबारा से एक रेंज बनाकर यहाँ पे घूमता रहता। तो ओवरऑल मुझे एक ही बात नज़र आ रही है कि ये जो डाउन साइड का मोमेंटम है केवल एक ट्रैप है। जब तक इक्यावन जीरो अस्सी का लेवल मार्केट नहीं तोड़ता हमारे लिए कोई भी खतरा नहीं है। जो आसपास के जो बायर है इनको मार्केट ऑलरेडी निकाल चुका है, इस लेवल के मार्केट नीचे नहीं जाना चाहिए। इस लेवल के अगर बाई चांस नीचे चला जाता है फिर मुझे पता नहीं कि मार्केट ये लेवल तोड़ेगा या फिर छोड़ेगा, ठीक है। तो मैंने तो इसके अकॉर्डिंग ट्रेड बना लिया कि मार्केट डायरेक्टली नीचे जा रहा है तो डायरेक्टली नीचे जा नहीं पाएगा। दूसरा देखिए क्या है कि कल तो मार्केट बच गया तो ऊपर चला गया, लेकिन आज अगर 51,000 के भी नीचे जाएगा ना तो केवल सेलर आने वाले हैं, ठीक है। बायर को तो यहाँ पे निकाल चुका है और डाउन साइड अच्छे बायर बैठे ही हैं, मैंने आपको कल भी डिस्कस किया था। जैसे अगर आप इस चार्ट को देखो, आप कंटिन्यू चार्ट को फॉलो कीजिए तब आपको समझ में आएगा कि मार्केट ने यहाँ पे डाउन साइड मोमेंटम किया, यहाँ से मार्केट में जो भी बाइंग वगैरह करके गए हैं वो अच्छे ट्रेडर हैं, आसपास के बायर को मार्केट क्या कर चुका है, निकाल चुका है, ठीक है। उसके बाद दोबारा से देखा हमने कि बायर को कहाँ पे निकाल चुका है मार्केट, कि ये मोमेंटम करके जिसने भी यहाँ पे बाइंग किया होगा उनको निकाल चुका है, ठीक है। तो फिर हमने यही लेवल पकड़ लिया मार्केट के अंदर कि इक्यावन जीरो अस्सी का मार्केट लेवल नहीं तोड़ना चाहिए। अगर ये लेवल नहीं टूटता तो मार्केट ऊपर जा सकता है। ये लेवल टूटने के बाद ऐसा नहीं कि मार्केट ऊपर जा नहीं सकता, लेकिन उसकी प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है, ठीक है। ऐसा नहीं कि यहाँ से मार्केट दोबारा से ऊपर नहीं जा सकता, जा सकता है, मार्केट की हद हमें नहीं पता होती कि मार्केट क्या कर सकता है, लेकिन फिर हमारी प्रोबेबिलिटी काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगी। ऐसा हमें निफ्टी के अंदर नज़र आ रहा है। निफ्टी के अंदर फ्लैट ओपनिंग है, थोड़ा सा ये सेलिंग का मार्केट है, लेकिन क्योंकि मुझे बैंक निफ्टी के अकॉर्डिंग ट्रेड बनाना होता है उसके अकॉर्डिंग मैंने डिसीजन बना लिया और मार्केट कहीं ना कहीं थोड़ा ऊपर ही है, तो जो आसपास के बाहर है अभी खतरे से बाहर होंगे। अगर ये 25,000 का लेवल तोड़ देता है तो उसके बाद यहाँ पे जो बायर वगैरह बैठे हैं उनको प्रॉब्लम आना शुरू हो जाएगा। उस कंडीशन में निफ्टी के अंदर हमारा लॉस हो सकता है, लेकिन जब तक ये 25,000 को होल्ड करा है एक ब्रेकआउट वगैरह की प्रोबेबिलिटी यहाँ पे बनी हुई है। अगर हो जाता है अच्छी बात, इसी के अकॉर्डिंग मैंने मार्केट के अंदर ट्रेड बनाए। और ये अपना बैंक निफ्टी इक्यावन जीरो अस्सी का लेवल अगर तोड़ देता है तो इसमें भी हमारे लिए खतरा बढ़ जाएगा। तो अभी कहीं ना कहीं मार्केट नीचे ही आ रहा है, लॉस वगैरह अपना इंक्रीज होना शुरू हो चुका है। तो देखते हैं यहाँ पे क्या हमें मिलता है। तो यहाँ पे देखिए हमें एक काफ़ी अच्छा प्रॉफिट नज़र आ रहा है। जिस प्रकार का मार्केट ने लॉस दिखाया था उससे डबल ट्रिपल हमें मार्केट ने प्रॉफिट बना के दिया है। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए, देखना चाहिए चार्ट के अंदर की बुकिंग करे या ना करे। ओवरऑल मार्केट क्या कर रहा है, अपसाइड का मोमेंटम आया वो अच्छा मोमेंटम है, मे बी क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकआउट कर सकता है। लेकिन एक बात आप यहाँ पे साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग समझने की कोशिश कीजिए, हमने यहाँ पे क्या डिस्कस कर रखा है कि ऊपर ज़्यादा एसएल वगैरह अवेलेबल नहीं रहेंगे और मार्केट नीचे से डायरेक्टली ऊपर जा रहा है, तो यहाँ पे क्या हो सकता है, थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड कर सकता है एसएल वगैरह क्रिएट करने के लिए। तो ऐसी कंडीशन को देखते हुए हमें यहाँ पे क्या करना चाहिए, अपनी पोजीशन को बुकिंग करना चाहिए।
देखिए मार्केट में एक जगह भी आप गलती करोगे, आपने एंट्री के टाइम गलती किया, एग्जिट के टाइम गलती किया, तो वो भुगतान आपको करना पड़ेगा। ध्यान ये रखें एग्जिट के टाइम या तो प्रीमियम के अकॉर्डिंग अपना एग्जिट वगैरह बना लें कि सर हमें चार्ट के अंदर समझ में नहीं आता एग्जिट कहाँ पे करना है, कोई बात नहीं, प्रीमियम के अकॉर्डिंग तो समझ में आता है, प्रॉफिट तो समझ में आता है कि हमें कितना लेना है, बस इतना ही आप डिसाइड करके चलो कि मुझे इतना प्रॉफिट लेना है। जैसे ही वो हो जाए आप मार्केट से एग्जिट वगैरह करके निकल जाओ। अदरवाइज जिसको प्रॉफिट बड़ा करना है उस कंडीशन में आपको ये देखना चाहिए कि हाँ मेरे पास ऊपर एसएल पड़े हैं, फिर मैं बैठा रहूँगा मार्केट के अंदर, कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर ऊपर एसएल नहीं तो मार्केट वहाँ पे क्या कर सकता है, एक्सपायरी का दिन है, थोड़ा बहुत टाइम स्पेंड कर सकता है, रिजेक्शन दे सकता है, तो ऐसी कंडीशन में मार्केट मार्केट में हमारी सिचुएशन ख़राब हो जाएगी। हमने जो ट्रेड बनाया था बहुत ही अच्छा ट्रेड था। क्यों था? क्योंकि मार्केट नीचे जा रहा था, देखिए कितना तेज़ी से नीचे जा रहा था। तब हमने क्या किया था, इक्यावन जीरो अस्सी के आसपास हमने मार्केट के अंदर एंट्री ले लिया था। यही लेवल हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्यों था? क्योंकि मार्केट देखिए ऊपर गया, एक रिजेक्शन दिया, यानी कि आसपास के बायर को निकाल दिया, उसके बाद दोबारा से रिजेक्शन दिया मार्केट में, और वही हमारा क्या लेवल था, सपोर्ट था। ठीक है, मैं इसमें जो चार्ट में नज़र आ रहा है वही बातें आपको मैं क्या कर रहा हूँ, सिखाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आपको दोबारा अलग से माइंडसेट लगाने की ज़रूरत ही ना पड़े, जो चार्ट में नज़र आ रहा है उसके अकॉर्डिंग आप आइडेंटिफाई कर पाओ। यही हमारा लेवल क्या था, एंट्री पॉइंट बन गया कि बायर को अगर निकाल चुका तो इस लेवल से नीचे मार्केट नहीं जाना चाहिए। लेकिन देखिए बहुत बड़ा मार्केट होता है, कोई कहीं पर पैसा लगा देता है, कोई कहीं पे पैसा लगा लेता है, तो थोड़ा बहुत दस बीस पॉइंट मार्केट एक दो कैंडल एक्स्ट्रा बना देता है कभी कभी, लेकिन ज़्यादा मार्केट नीचे नहीं गया। और एंट्री लेते समय भी मैंने आपको क्या बोला था कि जब मार्केट ऊपर जाएगा तो तुरंत फास्ट मोमेंटम करेगा, इसमें टाइम नहीं लगाएगा मार्केट, क्योंकि यहाँ पे एंट्री देना ही नहीं चाहेगा मार्केट किसी को। तो ऐसी कंडीशन में जब मार्केट ऊपर जाएगा फास्ट ही मोमेंटम करेगा, तो काफ़ी अच्छा हमें फास्ट मोमेंटम देखने को मिला। निफ्टी ने थोड़ा सा और भी ठीक काम कर दिया, क्योंकि इसमें ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का ब्रेकडाउन हो गया था, लेकिन एक ही कैंडल निकला था, उससे पहले मार्केट ने ऊपर चलना शुरू कर दिया, तो ये भी हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा ठीक रहा। तो ओवरऑल हमें इस सिचुएशन के अकॉर्डिंग ट्रेड बनाना पड़ता है कि मार्केट के अंदर क्या चल रहा है। जैसे हमने यहाँ पे एनालिसिस में डिस्कस कर रखा था कि गैप डाउन अगर ओपन होता है वहाँ पे हम बाइंग कर सकते हैं। फ्लैट में हमने डिस्कस कर रखा था कि डायरेक्टली अगर बढ़ जाए तो हम मार्केट के अंदर क्या कर लेंगे, सेलिंग कर लेंगे। गैप अप में भी हम सेलिंग और बाइंग दोनों का जैसे हम प्लान बना के बैठे थे, तो उस सिचुएशन को देखकर बनाना पड़ता है। तो फ्लैट में जैसे नीचे आया, सेलर को निकाला नहीं, डायरेक्टली नीचे आ रहा है, नीचे बायर को टारगेट हमें करना नहीं, तो मार्केट यहाँ पे क्या करेगा, ऊपर जाएगा, और जैसे ही ऊपर जाता जाएगा तो प्रॉफिट हमारा ही होगा। तो इसलिए हमने मार्केट के अंदर अच्छा प्रॉफिट वगैरह बुकिंग कर पाए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।